बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद, अम्मा बाद। मोहतरम साथियों, दीनी मिली भाइयों, आज दुनिया का और पूरे साल के दिनों में से सबसे अफजल और बेहतर दिन अरफ़ा का दिन है। और हो भी क्यों न, जबकि अल्लाह ताला ले अल्लाह ताला ने इस दिन को सबसे ज़्यादा फजीलत अता फरमाई है। जो फजीलत इस दिन को हासिल है वो फजीलत किसी और दिन को हासिल नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला अरफ़ा के दिन जिस कदर लोगों को जहन्नम से आज़ादी अता करता है उस कदर किसी और दिन में आज़ाद नहीं करता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी हदीस में फरमाया कि अल्लाह ताला अरफ़ा के दिन आसमानी दुनिया के ऊपर आकर अपने इबादत गुजार बंदों को झांकते हुए फरिश्तों से फरमाता है कि ये लोग किस चीज़ के इंतज़ार में हैं। फरिश्ते जवाब देते हैं कि अल्लाह तेरी मगफ़िरत की उम्मीद रखते हुए तेरी रहमो करम के तलबगार हैं। अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है कि याद रखो कि मैं अपने इन तमाम बंदों को माफ़ करता हूँ। और अरफ़ा के दिन की फजीलत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में इससे भी अंदाज़ा लगता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफ़ा के दिन ज़वाल के बाद ज़ुहर और असर की नमाज अदा करने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज गुरूब होने तक दुआ करते रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन की अहमियत को खुद पाया और अपनी उम्मतियों को समझा करके दिखाया कि ये दिन दुनिया की तमाम दिनों में सबसे अफजल और बेहतर दिन है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना एक लम्हा, एक सेकंड भी ज़ाया नहीं होने दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करने में मशगूल रहे, खाना पीना तक भूल गए, यानी तमाम चीज़ों से अलग थलग हो गए, खाना तक भी नहीं खाया। सहाबा कराम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हालत देखकर शक किया कि मुमकिन है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े से हों। और सहाबा कराम आपस में पूछने लगे कि क्या आज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े से हैं? तो उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े से हैं या मुफ्तिर हैं, यानी बगैर रोज़े के हैं, इस चीज़ को जानने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध भेजा। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध नविश फरमाया, यानी दूध को पिया, तो सहाबा कराम को यकीन हो गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े से नहीं है। और भी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ेल से इस हदीस के इस दिन की अहमियत का पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ऊँटनी पर सवार थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी हरकत की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जो लगाम पकड़ा हुआ था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ से गिर गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको उठाया और दुआ के अंदर मशगूल रह गए मशगूल हो गए। ये इस बात की दलील है मेरे भाई कि ये दिन जो है बहुत ही ज़्यादा अहमियत वाला दिन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन का एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। तो जो लोग भी अरफ़ा के दिन को पाते हैं तो उनको चाहिए कि वो अपने वक्त को ज़ाया न करें, बल्कि दुआ के अंदर मशगूल रहें। अरफ़ा के दिन लोगों की दो हालत होती है। एक हालत तो यह है कि जो लोग हज के मैदान में हज करते होते हैं, यानी जो अरफ़ा के मैदान में होते हैं हज की नीयत से हज करने वाले होते हैं, उसका हुक्म अलग है। और जो लोग अरफ़ा के दिन को पाते हैं लेकिन वो हज नहीं करते हैं तो उनका हुक्म अलग है। जो लोग हज के मैदान में हज की नीयत से मौजूद है उनके लिए रोज़ा रखना जायज़ नहीं है, उनके लिए रोज़ा रखना जायज़ नहीं है और न उनके लिए रोज़ा रोज़ा मशरू ही है। हाजी लोग हज के दिन हज के मैदान में यानी अरफ़ा के मैदान में चूँकि जो हाजी अरफ़ा के मैदान में नहीं पहुंच सका उसका हज नहीं होगा। इसलिए क्या कहते हैं, अरफ़ा के दिन को हज का भी दिन कहा जाता है खुसूसी तौर पर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में भी अल हज अरफ़ा, कि अरफ़ा का दिन ही हज का दिन असल दिन है। इसलिए मेरे भाई, अगर कोई इंसान हज पर गया हो और अगर वो अरफ़ा के मैदान को नहीं पहुंच पाता है तो उसका हज नहीं होगा। इसलिए जो भाई भी हज के मैदान में है या जिनके रिश्तेदार हज पर गए हुए हैं, वो उनको तंबीह करें कि आज जो नवी ज़िलहिज्जा है, अरफ़ा का दिन है, वो अरफ़ा के मैदान के अंदर दाखिल हो जाए और अपना पूरा दिन यानी सूरज गुरूब होने तक अरफ़ा के मैदान में रहे और अल्लाह ताला की इबादत और ज़िक्र व अज़कार, तकबीर और तहलील और तस्बीह में मशगूल रहें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो दुआ साबित है, जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाजियों के लिए ख़ास करके फरमाया और तमाम नबियों ने जो इस दुआ को पढ़ी है, जो सबसे बेहतर दुआ है, जो सबसे बेहतर दुआ है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और उनसे पहले और नबियों ने जिस दुआ को पढ़ी है वो है ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। फिर से सुनिए, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पढ़ी और तमाम नबियों ने भी इन दुआ इस दुआ को पढ़ी है। तो जो लोग भी अरफ़ा के मैदान में हैं उनको चाहिए कि वो इस दुआ को बार बार पढ़ते रहें और मगरिब की अजान होने तक, सूरज गुरूब होने तक पढ़ते रहें। तो मैं बताने बता रहा था कि अरफ़ा के दिन लोगों की दो तरह, लोग दो तरह के होते हैं। एक तो वो होते हैं जो हज के मैदान में हज की नीयत से हैं, तो उनके उनके ऊपर रोज़ा नहीं है, उनके लिए रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। दूसरे लोग जो हज के मैदान में किसी काम की नीयत से हैं तो उनके लिए रोज़ा रखना सुन्नत है, वो रोज़ा रखें। और जो लोग अरफ़ा के मैदान से दुनिया के जिस कोने के अंदर मौजूद हैं, दुनिया के अंदर जिस कोने के अंदर मौजूद है और उनकी नौ तारीख है, दुनिया के जिस कोने में मौजूद है और उनके यहाँ अरबी की तारीख के एतबार से नौ तारीख है, तो उनके लिए रोज़ा रखना क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। फिर से सुनिए कि अरबी की तारीख के एतबार से जिस मुल्क के अंदर नौ तारीख है, या ये कि यूं कह लीजिए कि जो लोग सऊदी अरब के साथ ईद करते हैं, रोज़ा रखते हैं, उनके लिए आज अरफा का रोज़ा रखना यानी नौ ज़िलहिज्जा का रोज़ा रखना सुन्नत है।
और अरफ़ा के दिन की फजीलत मेरे भाई ये सिर्फ हाजियों के साथ खास नहीं है, बल्कि हर उस इंसान के साथ हर उस इंसान को हासिल है जो आज नौ ज़िलहिज्जा को मौजूद है। तो अरफ़ा के दिन की अहमियत और फजीलत उन तमाम इंसानों के लिए है जो अरफ़ा के दिन नौ ज़िलहिज्जा को नौ ज़िलहिज्जा को मौजूद है, चाहे अरब के अहले अरब के अंदर हो या अरब कंट्री से बाहर हो। तारीख का एतबार होगा। एक चीज हमेशा याद रखिए कि नौवीं तारीख का एतबार है। अरफ़ा का दिन की जो फजीलत है वो अरफ़ा की दिन की अरफ़ा की मैदान की बुनियाद पर नहीं है, बल्कि अरफ़ा की दिन की वजह से है। और अरफ़ा का जो दिन है मेरे भाई, हर मुल्क की तारीख के एतबार से मौजूद, या हर मुल्क की तारीख के एतबार से उनका ये दिन होगा। यानी अगर कोई मिसाल के तौर पर जो जो सऊदी अरब के साथ ईद करते हैं या जिन्होंने सऊदी अरब के साथ चांद देखा है, उनके लिए उनके लिए ज़िलहिज्जा की नौवीं तारीख या अरफ़ा का दिन कह लीजिए, यह है आज का दिन है जिसमें हाजी लोग क्या है हज के मैदान के अंदर मौजूद है। और जो लोग हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल के अंदर है, उनके लिए क्या है आज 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 क्या है आज आठ तारीख है, तो उनके लिए अरफ़ा का रोज़ा कब होगा? कल, चूंकि उनकी यहाँ कल नौवीं तारीख बन रही है। तो ये अरफ़ा का रोज़ा ये क्या है, अरफ़ा की मैदान और दिन और तारीख के एतबार से नहीं बल्कि मैदान के एतबार से उसको अरफ़ा का रोज़ा कहा जाता है और उसकी अहमियत की बुनियाद पर। वरना क्या है, और ये कह लीजिए कि उमूमी तौर पर चूँकि हज और हाजी लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं, इसी बुनियाद पर क्या है उसको अरफ़ा के रोज़ा का नाम दिया गया है। वरना असल में क्या है, नौवीं तारीख का रोज़ा है। तो जो लोग अरफ़ा के मैदान में हों या कि अरफ़ा के मैदान से बाहर हैं और वो सऊदी अरब की तारीख के एतबार से अपना हर कुछ करते हैं, तो उनके लिए आज रोज़ा रखना क्या है, अहमियत और फजीलत की हामिल है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अंदर मौजूद है कि अरफ़ा की एक दिन का रोज़ा क्या है, ये इंसान के लिए मुकम्मल दो साल के गुनाहों की माफ़ी की बाइस है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में जो है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है वो ये है कि इंसान अरफ़ा की दिन का एक दिन का अगर रोज़ा रखता है, या आप यूँ कहिए कि नवी ज़िलहिज्जा के एक दिन का अगर कोई इंसान रोज़ा रखता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की जो में जो फजीलत साबित है वो उसको पाएगा। क्या फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? सियामु यौमी अरफ़त अहतसिबु अलल्लाहि अन युकफ्फिर अस्सनतल अस्सना, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरफा मैं उम्मीद रखता हूँ मैं उम्मीद रखता हूँ कि यौम अरफा के रोज़े से साले आइंदा और साले गुज़श्ता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साले आइंदा आने वाला साल और साले गुज़श्ता जो गुजर गया है, अल्लाह ताला क्या करेगा, उस एक दिन की रोज़े की बुनियाद पर, उस एक दिन की रोज़ा रखने की बुनियाद पर अल्लाह ताला क्या है उनके आने वाला साल यानी जो आइंदा साल है और जो साल गुजर गया गुज़श्ता साल, अल्लाह ताला क्या करेगा उसके दो सालों का गुनाह माफ़ कर देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस फिर से सुनिए, सियामु यौम अरफत अहतसिबु अलल्लाहि अन युकफ्फिर अस्सनत अल्लती क़ब्लहु वस्सनत अल्लती बअदहु। मैं उम्मीद रखता हूँ कि यौम अरफा के रोज़ा से साले आइंदा और साले गुज़श्ता दो साल के गुनाह अल्लाह ताला माफ़ कर देता है। तो मोहतरम साथियों, ये अरफा का जो रोज़ा है ये तारीख के एतबार से यानी नौवीं तारीख, अगर सऊदी अरब के साथ या सऊदी अरब के अंदर जो मौजूद है और जो सऊदी अरब के साथ ईद वगैरह करते हैं और अपने तमाम मामलात रोज़ा और हर चीज़ रखे हुए हैं, उनके लिए आज अरफा का दिन है। लेकिन जो हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल के अंदर मौजूद है, उनके यहाँ कल नौवीं तारीख होगी, तो उनके लिए कल क्या है ये रोज़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक मसनून होगी और उसको ये फजीलत हासिल होगी। अब अगर कोई आदमी दोनों दिन का रोज़ा रखता है तो उसको क्या है ये इख्तियार हासिल है, उनको ये इख्तियार हासिल है, चूंकि क्या है नफली रोज़ा है और ये पूरा का पूरा महीना क्या है, ये पूरा का पूरा अशरा जो है यानी अरफा की एक तारीख यानी ज़िलहिज्जा की एक तारीख से लेकर के नौ ज़िलहिज्जा तक क्या है पूरी के पूरे दिन ये क्या है फजीलत वाला दिन है। तो इंसान को चाहिए कि इन दिनों की फजीलत को पाने के लिए कोशिश करे और अगर कोई इंसान पूरे नौ दिन का रोज़ा रखता है तो ये भी क्या है जायज़ है और इस्लाम की ऐन मुताबिक है। और अगर कोई आदमी सिर्फ अरफा का एक ही दिन का रोज़ा रखता है तो वो भी क्या है अरफा के दिन की फजीलत को पाएगा। तो मोहतरम साथियों, ये अरफा का दिन जो हम और आपने पाया है और हम खलीजी ममालिक के अंदर जो भाई मौजूद हैं उनसे ये गुजारिश करते हैं खुसूसी तौर पर कि आप अगर रोज़े से हैं या अगर रोज़े से न भी हों तो आप क्या करें, अपने वक्त को ज़ाया ना करें, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक आप अपने वक्त को दुआओं में गुजारते रहें। खास करके आप असर की नमाज पढ़ने के बाद से लेकर के मगरिब तक अपनी मुसल्ला में बैठकर, अपने घरों में बैठकर, मस्जिद में बैठ करके दुआएं करते रहें, ताकि क्या है आप इसकी फजीलत को पा सकें और आपकी दुआ अल्लाह ताला के नज़दीक कबूल हो।
दूसरी बात जो मेरे भाई बहुत अहम जो मैं कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि अरफ़ा के दिन में जो हाजी लोग मैदान के अंदर होते हैं उनके लिए ज़रूरी है ख़ास तौर पर कि वो इबादत के अंदर अपने वक्त को गुजारें। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मैदान अरफात में जबल रहमत के पास पहुंचने की कोशिश करते हैं, वो समझते हैं कि वहीं पर जाने के बाद हज होता है, जबकि ये चीज़ क्या है, वक्त का ज़िया है। और न तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है कि इंसान जबल रहमत के पास ही पहुंच करके दुआ करे या कि अपना वक्त गुजारे, नहीं, बल्कि अरफा का मैदान पूरा का पूरा मैदान ये क्या है, ठहरने की जगह है। तो जो हाजी जहाँ भी हो वो उस जगह पर ठहरे और अल्लाह ताला की की इबादत में मशगूल रहे, दुआ करते रहे। सबसे ज़्यादा मेरे भाई इंसान क्या करे, दुआ करे अपने लिए, अपने घरों बार के लिए, अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने मुल्क और वतन के लिए और अपने मुसलमान भाइयों के लिए, और उन मुस्लिम और मज़लूम भाइयों को खुसूसी तौर पर दुआओं में याद रखें जो हर तरह से सताए जाते हैं, जैसे बुर्मा के अंदर है और उसी तरीके से सूरिया के अंदर है, फ़िलिस्तीन के अंदर है, कश्मीर के अंदर है, मुल्क के मुख्तलिफ, दुनिया के मुख्तलिफ कोने में जहाँ पर हमारे मुसलमान भाई सताए जा रहे हैं, उनके लिए खुसूसी तौर पर दुआ करें। क्योंकि मेरे भाई ये दुआ का जो दिन है ये सबसे अफजल और बेहतर दिन है। तो दूसरी नसीहत जो मैं असल में करना चाह रहा था हाजी लोगों के लिए जो है मेरे भाई, कि जो भी हज के मैदान में है उनको ज़रूरी तौर पर ये चाहिए कि अपने वक्त को दुआओं में गुजारें। इधर उधर घूमने और टहलने और मस्ती करने से बेहतर यह है कि आप उस अजीम दिन के अंदर मौजूद हैं जिसके लिए, जिस दिन में या जिसके लिए या जिसके वास्ते कहिए अल्लाह ताला खुसूसी तौर पर आसमानी दुनिया के ऊपर नाजिल होता है, और वो आप हैं कि आप अरफा के मैदान में हैं। अल्लाह ताला आपको देखने के लिए, आपकी इबादत को देखने के लिए, आपकी हयात और कैफियत को जानने के लिए, आप क्या कुछ मानते हैं उनको देखने के लिए अल्लाह ताला आपसे बिल्कुल करीब है, आसमानी दुनिया के ऊपर नाजिल हुआ है। तो आप अपने वक्त को दुआओं के अंदर गुजारें और फालतू कामों से गुरेज करें। मेरे भाई, जो लोग अपने अपनी इबादतों को पिक्चर के जरिए से या ये कि अपनी इबादतों को घूम और टहल कर बर्बाद करने की कोशिश करते हैं, उनको याद रखना चाहिए कि उन्होंने उनको अल्लाह ताला ने ये जो मौका अनायत किया है वो बहुत ही ज़्यादा कीमती मौका है। तो उनको क्या करना चाहिए कि वो वहाँ पर बैठ करके अल्लाह ताला की इबादत करें। बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो मुख्तलिफ जगहों पर, मुख्तलिफ शक्लों में, मुख्तलिफ हयात में, मुख्तलिफ तरीके से फ़ोटो खिंचवाने की कोशिश करते हैं। मेरे भाई, ये इबादत में खुलूस के मुनाफी है। आप इबादत करने गए हैं, अल्लाह ताला को मालूम है, आपके घर परिवार को मालूम है, आपके बीवी बच्चों को मालूम है, आपके दोस्त और अहबाब को मालूम है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी उन इबादत को फोटो के अंदर कैद करके, पिक्चर खींच करके अपने दोस्त और अहबाब के पास भेज करके ये दिखाएं कि हम क्या हज के मैदान में मौजूद है, यानी अरफा के मैदान में। ये कोई ज़रूरी नहीं मेरे भाई। ये इखलास के मुनाफी है। आप अल्लाह ताला के लिए करने गए हैं इबादत, तो आप अल्लाह ताला के लिए रहने दीजिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको हक बात कहने सुनने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और जो भाई लोग रोज़ा से हैं वो और जो अरफ़ा के दिन को पाए हुए आज, उनके लिए मेरी खुसूसी उनसे मेरी खुसूसी अपील है कि मेरे भाई, हमें से हर भाई अपने इस वक्त को अल्लाह ताला की इबादत और अल्लाह ताला की रियाज़त और अल्लाह ताला को खुश करने में गुजारे। इधर उधर फालतू और बकवास कामों में और बकवास बातों में लगने से गुरेज करें और अपने वक्त को मगरिब तक मगरिब तक क्या है, हर लम्हा अल्लाह ताला की इबादत और दुआ में गुजारने की कोशिश करें, इसलिए कि ये बहुत ही ज़्यादा अहम दिन है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको हक बात कहने सुनने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व सल्लल्लाहु तआला अला नबी मुहम्मद व बारिक वसल्लम तस्लीमन कसीरा।